हेई, वाट्स अब गाईज, वेलकम टू माई यूटीव चैनेल, आईटी क्रियाटर्स, सो गाईज, तू टू टन इस वीडियो, आई विल सो यू फाइब कूल स्मार्पोन गैजेट, जिसको आप अनलाइन मर्केट से पर्चेस कर सकते हो, तो यसा भी गैजेट आपको एंट आईकन को आउन कर लिजिए, आगे ऐसे वीडियो आपको मिलता रहेगा, फाइब, वाइफाई हीडेन कैमेरा, इंटर्डूसिंग HD वाइफाई सेकूरिटी कैमेरा, जिसको आप स्पाई कैमेरा भी बोल सकते हो, तो एक कैमेरा बॉक्स को फर्स्ट अन्बॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ, बोक्स के अंदर क्या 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 कॉंटेंट देखने को मिलेगा, तो इस बोक्स के अंदर से आपको मिलेगा कुछ कैमेरा हेट्स, एक चार्जिंग केविल, एंड उसके साथ मिलेगा एक इूजर गाइड मैनुवल बूक्सिंग के अंदर इस कै मटतर कर सकते हो and Wifi के मदवrig के इस Mm एप गांचे से इस मेरा का लाइव वीडियो पूटेज आपका स्मार्पोन में देख पाँगे और विए Spy Camera का साइट में आप आप 32GB मेमोरी कट लगा सकते हो एंद उसके नीचे में आपको मिलेगा एक on off बटन एंद उसके साइट में आपको मिलेगा mode बटन एंद उफर की तरफ मिलेगा charging port एंद नीचे की तरफ आपको मिलेगा manually video pause play button तो ये सबी था इस Spy Camera box के अंदर तो अभी आपको दिखाऊंगा इस कैमेरा को स्मार्टफोन से कैसे connect करना है इसके लिए इस hidden camera का app को आपका स्मार्टफोन में डाउनलोड करना पड़ेगा देन इस hidden camera को just on करना है उसके बाद Wi-Fi automatic on हो जाएगा देन आपका स्मार्टफोन में इस app को open करके इस camera का Wi-Fi के साथ आपका स्मार्टफोन को connect करना है देन इस camera का live video footage आपका स्मार्टफोन स्क्रीन में देख पाओगे एंड इस camera को किसे भी hidden place में डाखके वाइफाई के मदद से उस प्लेस का hidden footage आपका स्मार्टफोन में देख पाओगे एंड आप चाहोगे तो किसे भी footage को आप इस camera के मदद से recording करके ढख पाओगे एंड ये camera के साथ इस camera heads को लगा के इस camera को बहुती easily hiddenly use कर सकते हो तो ए camera को आप purchase करना चाहते हो तो purchase link वीडियो description में मिल जाएगा गाईज drawing करना हम सभी को पसंदे बाट normal pencil से 3D में drawing करना बहुती मुश्किल है तो इसलिए आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक pen जिसके मदद से आप 3D में drawing कर सकते हो So guys introducing 3D pen तो इस 3D pen box के अंदर से आपको मिलेगा एक filament and उसके बाद मिलेगा equitable charger and उसके बाद इस box के अंदर से आपको मिलेगा main content 3D pen तो इस pen के मदद से ही आप 3D में drawing कर सकते हो तो इस pen को सही से चलाने के लिए इसके साथ मिलेगा एक user guide manual book तो इस user guide manual book को follow करके इस pen का हार एक button को सही से operate कर पाऊगे जिसके बज़े से इस 3D pen को use करके आप बहुती sharply 3D drawing कर पाऊगे तो इस 3D pen का site में आपको मिलेगा बहुत सरा useful buttons और इसके साथ मिलेगा एक छोटा digital screen जो screen में इस 3D pen का temperature को monitor कर पाऊगे और इस छोटा display के site में आपको मिलेगा और दो button जो button को press करके pen का heating temperature को adjust कर पाऊगे और pen का इस button को उपर नीचे करके pen का ink यानि filament कितना speed में pen से निकलेगा उसको आप adjustment कर पाऊगे और इस pen का ये दो button को press करके pen के अंदर filament को add कर सकते हो और opposite button को press करके pen के अंदर रहने वाला filament को बाहर निकल सकते हो तो अभी आपको बताऊंगा ये pen को use कैसे करा जाता है तो ए 3D pen को चलाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगा एक power adapter की जो 12V 3A power provide करता है तो simply इस pen में power on कर देने के बाद इस pen का feature से filament को अंदर add कर देना है उसके बाद इस 3D pen का adjustment button को press करके हवा में भी drawing बना सकते हो यानि 3D drawing and crafts बना सकते हो तो आपका creativity and talent का हिसाब से ऐसे ऐसे 3D crafts बना पाओगे तो गाइस ये 3D drawing pen को अब purchase करना चाते हो तो purchase link वीडियो description में मिल जाएगा गाइस बेसिकली music सुनने के लिए हम सभी तो काम में लेते है headphone या earphone का तो हार सभी music lover के लिए आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक wireless earphone जिसमें आपको मिलेगा emergency earphone को charge करना के लिए power bank support So guys, introducing touch control wireless Bluetooth earphone तो ये है wireless Bluetooth earphone का एक case जो case को आपका smartphone charger से charging कर पाओगे यानि ये case एक power bank है तो इसके अंदर wireless earphone को रड़ाक के कभी भी charging कर सकते हो और ये wireless earphone का case को खोलने के लिए simply इस बटन को प्रेस करके इस तरीके से इस case को खोल सकते हो तो इस case को खोलने के बाद इसके अंदर आपको दिखेगा दो magnetic wireless Bluetooth earphone एंड ये earphone को बना गया है totally touch control और इसके साथ दिया गया है magnetic charging port तो इस earphone को इस case के अंदर रखोगे तो magnetic power के बज़े से इसके अंदर से earphone नहीं गिरेगा तो इस earphone में music चलाने के लिए इसका उपर finger से touch करके इसको on कर सकते हो देन ये earphone on होने के साथ साथ इसमें Bluetooth भी activated हो जाता है उसके बाद आपका smartphone में Bluetooth on करके इस earphone के साथ connect करके इसमें आप music enjoy कर सकते हो और आपका smartphone से ये दोनों earphone में एक साथ music चलाने के लिए ये दोनों earphone को एक साथ on करना पड़ेगा देन आपका smartphone से किसी भी एक earphone का Bluetooth से connect करके ये दोनों earphone में एक साथ music सुन पाओगे एंड इस earphone में music सुनते टाइम इस earphone में कभी भी charge कताम हो जाएगा तो इस एरफोन को इस केस के अंदर रखे कभी भी फुल चरजिंग कर सकते हो 2. 4K Android TV Box गाईज हम सभी का घड में एक LCD LED TV तो होता ही है बढ़ हर सभी का घड में एक स्मार्ट TV होना पॉसिबल नहीं है बिकॉस एक स्मार्ट TV का प्राइस नॉर्माल LCD LED TV से बहुत ही कोशली होते है तो इसलिए आज आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक स्मार्ट डिवाईस जिसको यूज करके आपका नॉर्माल LCD LED TV को एक स्मार्ट TV यानि Android TV बना सकते हो यानि आपका नॉर्माल LCD TV को एसे Android स्मार्टफोन की तरा भी यूज कर सकते हो So guys, introducing H96 Max 4K Android TV बोक्स तो एक TV बोक्स में आपको मिलेगा कुछ एमेसिंग फीचर्स जैसे कि इसका समने की तरा आपको मिलेगा एक LCD डिस्प्ले और इसके साइट में आपको मिलेगा बहुत सारा Input Output Ports जैसे कि 4 USB Port, 1 HDMI Port, 1 Ethernet Port, 1 3.5mm Sight AV Port और 1 3.5mm Sound Output Port तो ये साभी था ये Android TV बोक्स का External Feature तो आभी आपको बताऊंगा ये Smart Android बोक्स का Internal Features के बारे में तो ये Android TV बोक्स को किसी भी LCD LED TV के साथ कनेट कर सकते हो और ये TV बोक्स में मिलने वाला AV Port के मदद से किसी भी CRT TV में भी ये Android TV बोक्स को चला पाऊगे तो गाईस किसी भी TV को आप Android Smart TV बनाना चाते हो तो ये TV बोक्स के मदद से बना सकते हो तो ये Android box में आपको मिलेगा 4GB RAM, 64GB Internal Storage, Android 7.1 Nougat Operating System जिसके मदद से आपका smartphone में मिल लेवाल hard apps and games को ये smart Android TV box के मदद से आपका TV में चला पाओगे जैसे कि Facebook, YouTube, WhatsApp and किसी भी games को इस TV box के मदद से आपका TV में खेल सकते हो तो ये Android box को आप purchase करना चाते हो तो purchase link वीडियो डिस्किप्शन में मिल जाएगा 1. Xiaomi Wi-Fi Repeater गाईज अचकल के दिनों में JioSIM यूज करने के साथ-साथ हम सभी का घर में, कॉलेच में या ओफिस में Internet broadband connection तो रहता ही है तो ये Internet broadband connection को हमाड़ा हर सभी smart device में यूज करने के लिए हम सभी तो काम में लेते हैं Wi-Fi router की तो एक Wi-Fi router की signal range limited होने के बज़े से हमाड़ा घर का या ओफिस का हर सभी room में ठीक से Wi-Fi signal मिलना बहुत ही मुश्किल होते है जिसके बज़े से Internet speed बहुत ही slow हो जाता है तो आपका अधर स्रूम में मिलने बाला काम Wi-Fi signal को फूल बनने के लिए यानि आपका Wi-Fi router का signal range को extend करने के लिए आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक device जो Wi-Fi signal को बराने के साथ साथ Internet speed को भी stable करता है So guys, introducing Xiaomi Pro Wi-Fi repeater तो Xiaomi का ये repeater इंडिया में अभी भी launch नहीं हुआ है तो इसको इंडिया switch port में use करने के लिए इसके साथ एक converter लगाना पड़ेगा देन ये Wi-Fi repeater को digitally configure करने के लिए आपका smartphone में MI Home app को download करना पड़ेगा देन इस app के अंदर digitally step-by-step हाड़ेक instruction को follow करके इस repeater को आप step-by-step setup कर पाओगे देन ये Wi-Fi repeater खुद का एक Wi-Fi signal बना लेता है तो ये Xiaomi का Wi-Fi repeater को अब purchase करना चाते हो तो purchase link वीडियो description में मिल जाएगा So guys, ये amazing वीडियो के लिए एक like तो बनता ही है अभी subscribe कर सकते हो and screen का एक वीडियो को भी देख सकते हो So thanks for watching this video guys and ta-ta take care